सो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो यदि आप लोग इंग्लिश सीखना चाहते हैं, आप इंग्लिश में वीक हैं, आपसे इंग्लिश बनती नहीं है, ठीक है, आप इंग्लिश की बुक नहीं पढ़ पाते हैं और इंग्लिश बोल भी नहीं पाते हैं, मतलब इंग्लिश के बारे में आपको ज़्यादा जानकारी नहीं है, बहुत ही वीक है, ठीक है। तो देखिए आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, कुछ ऐसे टिप्स देने वाला हूँ जिससे आप लोग इंग्लिश सीख सकते हैं। और ऐसा ही नहीं कि आपको तीन चार साल लगेंगे सीखते, ऐसा नहीं होता है। यदि हम किसी चीज़ को सीखना चाहें तो तीन चार महीने में सीख लेते हैं, ठीक है। वैसे भी इंग्लिश एक लैंग्वेज है, तो मैं ये मान के कहता हूँ कि आप यदि तीन, कम से कम तीन महीने भी मेहनत करते हैं, यदि आपके अंदर इच्छा है सीखने की इंग्लिश, तो आप लोग तीन महीने में इंग्लिश सीख सकते हैं, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक है। जिससे बनती नहीं उसे बड़ी बात लगती है और उसे कठिन लगती है, लेकिन हम लोगों को एकदम आसान लगती है इंग्लिश। और यदि मैं अपना पास्ट का एक्सपीरियंस आपको बताऊं तो यही कहूँगा कि लगभग तीन महीने में आपसे अच्छी खासी इंग्लिश आने लगती है। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि आप एक्सपर्ट बन जाएंगे, आप लेक्चरार बन जाएंगे, लेकिन हाँ तीन महीने में, हाँ तीन से चार महीने में या तीन महीने में आप इंग्लिश अच्छी खासी यूज कर पाएंगे, यानी कि बुक्स भी पढ़ पाएंगे और बोल भी पाएंगे थोड़ा बहुत इंग्लिश, है ना। और यदि आपको एकदम एक्सपर्ट बनना तो आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, ज़्यादा छः महीने, तीन का आप डबल कर दीजिए, छः महीने कर दीजिए आप, और आप अच्छी खासी इंग्लिश सीख पाएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको कुछ टिप्स देने वाला हूँ, लेकिन यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि इसी तरह की और भी इंग्लिश से जुड़ी वीडियो आपको टाइम पर मिल जाएंगी जैसे ही हमारे चैनल में अपलोड होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर how to learn English आज का टॉपिक है हमारा, English kaise sikhen. तो इंग्लिश देखो यहाँ पर अब जैसे जैसे हम लोग करते हैं अंग्रेजी या English kaise sikhen, अंग्रेजी kaise sikhen, ठीक है। ये हिंदी है, अंग्रेजी kaise sikhen. अब यदि मुझे इसका इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, इंग्लिश में बोलना है, तो मैं क्या कहूँगा, how to, how to learn English, ठीक है ना। ऐसे मुझे यहाँ पर कहना पड़ेगा। तो ये मैंने इंग्लिश में कह दिया और ये हिंदी में कह दिया, English kaise sikhen, अंग्रेजी को कैसे सीखें, ठीक है। अब देखिए इसके लिए जो टिप्स है वो टिप्स क्या है। पहला नंबर तो आपको एक डिसिप्लिन बनाना पड़ेगा, क्योंकि जब भी हम कोई बड़े काम करते हैं, और देखिए इंग्लिश को सीखना है, किसी भी भाषा को सीखना छोटी मोटी बात नहीं है, बड़ी बात ही है। तो यदि हमें कोई बड़ा काम करना है, ठीक है, हमें कोई मुकाम हासिल करना है, एक टारगेट बनाना है और उसे हासिल करना है, तो सबसे जरूरी होता है डिसिप्लिन। तो आपको एक डिसिप्लिन बनाना पड़ेगा कि कुछ भी हो जाए आपको कम से कम, यदि आपकी उम्र, देखिए उम्र के हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है, यदि आपकी, यदि मतलब कि आप कक्षा छः सात में पढ़ते हैं, कितने में, कक्षा वालों के लिए बता रहा हूँ ये, कक्षा छह से सात वालों के लिए, कक्षा छह से सात वालों के लिए डेली कम से कम पांच मीनिंग डेली, इनको पांच मीनिंग याद करनी है। कितनी मीनिंग?
पाँच मीनिंग, ठीक है। फिर आठ और नौ वालों, आठ और नौ वालों के लिए कम से कम आठ मीनिंग, कितनी? आठ मीनिंग, आठ मीनिंग याद करनी है। या फिर आप यहाँ पर चार भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पाँच नहीं कर पाएंगे तो चार कर पाएंगे, लेकिन करना है कंटिन्यू, ठीक है। यहाँ पर आठ से नौ वालों के लिए कम से कम आठ मीनिंग, कितनी? आठ मीनिंग, ठीक है, इतना। और यदि आप दस ग्यारह पढ़ते हैं, कितने में? दस या कक्षा दस में ही पढ़ते हैं, दस से ग्यारह में पढ़ते हैं, ग्यारह या बारह में पढ़ते हैं, दस ग्यारह बारह में, तो आपको कम से कम दस मीनिंग डेली याद करना है। कितनी? दस मीनिंग। हालांकि दस मीनिंग बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, लेकिन यदि आप लोग कवर कर पाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको दस ही मीनिंग याद करना, दस से ऊपर नहीं करना है, ठीक है। अब ये कैसे करना है इसके लिए मैं अभी आपको बताऊंगा। तो यदि आप स्टूडेंट हैं, क्या है, यदि आप स्टूडेंट हैं तो आपको अपने जो सब्जेक्ट की बुक होती है, इंग्लिश की बुक होती है रीडर वाली, तो उसमें बुक के पीछे दिए रहते हैं मीनिंग, तो आपको वहां से लेना है, हर एक लेसन के पांच मीनिंग लिखना है, ठीक है। ये मैंने क्लास वाइज बता दिया है। तो आपको कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, आपको कहीं फंक्शन में जाना पड़ता है, किसी की शादी में या किसी के आ, कोई कोई प्रोग्राम होता है, या फिर आप थोड़ी बहुत तबीयत खराब है, ज़्यादा भी नहीं सीरियस, यदि आपकी हल्की फुल्की तबीयत खराब है, जैसे जुकाम होना, हल्की फुल्की बुखार, तो आप बहाना नहीं बनाएंगे, आप ये नहीं कहेंगे यार मेरी तबीयत खराब है, नहीं, ऐसा करेंगे तो आप नहीं सीख पाएंगे। तो आपको कम से कम पांच मीनिंग डेली याद करना है। लेकिन कहाँ से, आप लोग बुक के पीछे से लिख सकते हैं अपने अपनी क्लास की मीनिंग, आपको दूसरी क्लास की नहीं करना है, अपने अपने क्लास के अपने अपने जो चैप्टर होते हैं चैप्टर की मीनिंग लिखी रहती है वहां से, ठीक है। तो आप पहला काम ये करेंगे, आपको तीन महीने तक ये करना ही करना है, ठीक है। अब अब मैं आपको कैलकुलेशन नहीं बताऊंगा कि तीन महीने तक करना है तो इससे क्या बेनिफिट होगा। बेनिफिट तो होगा भाई, हंड्रेड परसेंट बेनिफिट होगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट आपको फायदा होगी। जो दूसरा टिप्स ये है, जो दूसरा तरीका है, आपको मीनिंग याद कर, करने के साथ साथ आपको करना क्या है कि यदि आप स्टूडेंट हैं, पढ़ रहे हैं किसी कक्षा में, तो आपको अपनी क्लास की इंग्लिश की जो बुक होगी उसे डेली पढ़ना है, एक पेज सुबह और एक पेज शाम के। ज़्यादा नहीं कहता मैं, बाकी सब्जेक्ट भी होंगे, यदि आप पढ़, पढ़ते हैं मन लगा करके तो आपको समय ज़्यादा नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, और डेली आपको एक से दो पेज इंग्लिश की बुक पढ़ना ही पढ़ना है। पहले तो करना क्या है, जिस लेसन की भी, जिस पार्ट की, जिस लेसन की आप मीनिंग याद करेंगे उसकी पहले आप मीनिंग एक बार देखिए, याद करना है पांच और पढ़ सकते हैं आप सभी, क्योंकि पढ़ने में याद करने में अंतर होता है, ठीक है। तो जब आपको याद करना है तो जो सरल सरल मीनिंग है उनको तो आप पढ़ते रहिए तीन चार दिन लगातार, तो याद हो जाएंगी। जो थोड़ा सा बड़ी है स्पेलिंग उनमें ज़्यादा है, दस स्पेलिंग है, सात है, आठ है स्पेलिंग ऐसे, और जो एक दो तीन स्पेलिंग वाली होती है, तीन चार स्पेलिंग वाली, तो वो तो वैसे ही याद हो जाते हैं देखने बस से, ठीक है। तो जो बड़ी मीनिंग है आपको बड़ी मीनिंग को अच्छे से याद करना है और लिख लिख के याद करना है। कैसे याद करना है, जैसे आपने पांच मीनिंग का सेट बनाया, कितने का, पांच मीनिंग का सेट। जैसे मैं यहाँ पर आप लिख देता हूँ एक तो इसकी इंक खत्म हो गई है यार। गो गो मीन्स जाना, ठीक है। कम कम मीन्स आना, और रन रन मीन्स दौड़ना। ऐसे आपने पाँच मीनिंग लिखी, ठीक है ना। तो आपको इनको याद करना है। याद करने के बाद एक कम से कम दो बार, डेली दो बार, सुबह या शाम, ठीक है ना। या आप दोनों टाइम दो दो बार लिख सकते हैं, लेकिन कम से कम आपको दो बार लिखना ही है दिन में दो बार। इनको दस बार बीस बार पढ़ने के बाद याद करने का तरीका ये होता है, दस से बीस बार पढ़िए, तीस बार पढ़िए, ठीक है। एक एक बार बैठे हम, ठीक है, एक बार बैठे और बैठ के, ये नहीं कि आप दिन भर में तीस बार पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं है। आप जब बैठेंगे तभी बैठ करके आपको तीस बार पढ़ लेना इसको, और उसके बाद फिर आपको यहाँ पर इनको एक दो बार लिख भी लेना। देख देख के लिखिए, बिना देखे याद नहीं हो पा रही है आपको तो देख देख लिखिए, ठीक है। दो दिन देख के लिखिए, तीन दिन देख के लिखिए, आप देखेंगे कि आप में सुधार आ रहा है, आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएँगी, ठीक है। ज़्यादा हमेशा पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस एक बार मीनिंग को याद हो जाना, दो बार तीन बार, हाँ दो या तीन दिन आपको जरूर पढ़ना है इनको। ऐसा नहीं कि आप केवल एक ही दिन पढ़ें, एक ही दिन याद करें और फिर छोड़ दें, आगे की दस मीनिंग ले लें, पांच मीनिंग ले लें, ऐसा नहीं करना है। आप जो मीनिंग याद करते हैं, ठीक है, तो उनको दो तीन दिन तक पढ़ना है, दो तीन दिन तक लगातार पढ़ते रहना है। फिर उसके बाद जो आप कल नई पांच मीनिंग लेंगे तो ऐसे आगे आगे पांच मीनिंग पढ़ाते बढ़ाते जाइए और पीछे की छोड़ते जाइए, लेकिन हर सेट को, जैसे जैसे ये मैंने सेट लिखा है, इसको कम से कम तीन दिन चार दिन तक आपको पढ़ते रहना है, ठीक है। फिर तीन चार दिन के बाद, अब ऐसा नहीं करना कि केवल तीन चार मीनिंग ही आपको चार दिन तक पढ़ना है। जैसे आज मैंने चार मीनिंग लिया और इसको मैंने आज पढ़ा, ठीक है, अब कल मैं चार मीनिंग और लूंगा, चार या पांच मीनिंग और लिखूंगा, तो इनको भी पढ़ूंगा और उनको भी पढ़ूंगा। फिर परसों मैं चार पांच मीनिंग और लिखूंगा तो कितनी हो गई, पंद्रह, पांच पांच तीन दिन, तो इनको भी पढ़ना है और बाकी सभी को पढ़ना है, ठीक है। और इस तरह से तीन दिन बाद चौथे दिन इनको पढ़ के इनको छोड़ देना है और इसके आगे जो है उनको ऐसे क्रम से पढ़ते चला जाना है। उम्मीद है कि आप लोग समझ पा रहे होंगे मेरी बात को। तो मीनिंग करने का जो प्रोसेस है, मीनिंग याद करने का तरीका है, वो यही है। तो अब सबसे बड़ी बात यही है जो कि मैंने आपको बताई है, यदि आप लोग मीनिंग डेली याद करते हैं तो यकीन मानिए आपसे इंग्लिश बनेगी, आप अच्छी खासी इंग्लिश बोल पाएंगे, क्योंकि जो इंग्लिश है वो पूरा पूरा मीनिंग का खेल है। यदि आपसे मीनिंग बनती है तो इंग्लिश बनेगी, यदि आपसे मीनिंग नहीं बनती तो इंग्लिश नहीं बनेगी। आप चाहे कितनी भी अच्छी grammar सीख लें, कितनी भी अच्छी ट्यूशन में पढ़ाएं, मतलब कि ट्यूशन जाएं, कोचिंग जाएं, और कितने भी ज़्यादा हाई क्वालिटी टीचर के साथ पढ़ लें, लेकिन जब तक आप ये काम नहीं करेंगे, मीनिंग नहीं याद करेंगे, जब तक आपसे इंग्लिश कभी नहीं बन सकती, ठीक है। तो अब ये तो हुआ मीनिंग वाला कंसेप्ट कि आपको मीनिंग याद करना ही करना है हर हाल में, चाहे आप किसी भी कंडीशन में हो, ठीक है। और कम से कम तीन महीने तक आपको ये काम करना ही करना है, और तीन महीने के बाद बंद नहीं करना कि तीन महीने के बाद आप बंद कर देंगे, ऐसा नहीं है। आपको तीन महीने के बाद भी ये क्रम चालू रखना है, लेकिन तीन महीने में मैं रिजल्ट की बात करता हूँ कि तीन महीने में इतना अच्छा रिजल्ट आपका आ जाएगा, आपसे इंग्लिश बनने लगेगी। अब उसके साथ आपको करना क्या है, ठीक है, ये तो काम हो गया। दूसरा टिप्स हो गया, सेट बनाना है और ये अपने अपने क्लास लेना है और वीडियो को बैक करके दोबारा देख सकते हैं आप लोग, यदि आपको पीछे के टॉपिक भूले जा रहे हैं तो। अब जो तीसरी बात आती है, आप देखिए दूसरा टॉपिक क्या है, आपको लेसन पढ़ना है। लेसन कैसे पढ़ना है, पहले मीनिंग पढ़ के फिर उसके बाद लेसन पढ़ना है, ठीक है। अब जो तीसरी चीज होती है कि आपको इंग्लिश के चैप्टर लिखने भी हैं, केवल पढ़ना नहीं है। इंग्लिश के चैप्टर जो चैप्टर लिखेंगे आप लोग तो पहले मीनिंग पढ़ेंगे, फिर मीनिंग पढ़ने के बाद चैप्टर पढ़ेंगे, पार्ट पढ़ेंगे इंग्लिश का एक या दो। अब देखिए ये मत कहिए कि हमसे बनता नहीं इंग्लिश, हम स्टार्टिंग में कैसे पढ़ेंगे, भले नहीं बनता आपसे, मतलब एक भी इंग्लिश नहीं बनती, फिर भी आपको इंग्लिश पढ़ना है, बुक खोलना है, किसी से बनती है घर में तो उससे पूछना है, नहीं बनती है तो क्या करेंगे आप लोग, जोड़ जोड़ के पढ़ेंगे, जैसे ही बनती है वैसे पढ़ेंगे। आपको बस पढ़ना है, गलत बनती है गलत पढ़िए, सही बनती है सही पढ़िए, मतलब पढ़िए, हर हाल में आपको पढ़ना है। आपके लिए मैं एक और बुक सजेस्ट करता हूँ, डिक्शनरी। यदि आपसे नहीं बनती तो आपको देखिए एक, एक बात और है कि पहले दिन आपको करना क्या है, एक पेज रहता है, ठीक है ना, जो एक पेज रहता है पूरा, तो एक पेज जो रहता है ये, इसको पढ़िए, पूरा पढ़िए। एक पेज का समय नहीं पढ़ पा रहे हैं तो आप आधा पेज पढ़िए, मतलब स्टार्ट करिए, ठीक है ना, दो दिन तीन दिन आधा आधा पेज पढ़िए, फिर चौथे दिन पूरा पेज पढ़ने लगिए, है ना, और पांचवें दिन छठवें दिन पूरा पेज पढ़िए, फिर और दस दिन बीस दिन के बाद फिर दो दो पेज पढ़ें, तीन तीन पेज पढ़ें। मतलब आपको इंग्लिश सीखना है तो इंग्लिश में आपको मगन मन लगाना होगा, इंग्लिश में आपको मतलब कि समय देना होगा, मीनिंग याद करना होगा, चैप्टर पढ़ना होगा, ठीक है, तो आप लोग इंग्लिश सीख पाएंगे। सो यही था मेन कंसेप्ट इंग्लिश को सीखने का। और बाकी इंग्लिश मीनिंग से ही बनती है, और इसके अलावा grammar भी होता है, grammar वाला भाग भी होता है। तो आपको grammar देखिए, grammar मैं अभी सजेस्ट नहीं करूंगा, आप कुछ दिन ये प्रैक्टिस करिए, मीनिंग याद करिए और ये चैप्टर पढ़िए लगभग दस पंद्रह दिन बीस दिन। उसके बाद फिर जब आपसे थोड़ी थोड़ी मीनिंग याद हो जाएंगी उसके बाद आप लोग grammar में जा सकते हैं, क्योंकि जो grammar होता है वो grammar बिना मीनिंग के बनती ही नहीं है। रूल्स तो होते हैं लेकिन पूरा मीनिंग का खेल होता है। तो जब आपसे कुछ मीनिंग्स हो जाएंगी याद, कम से कम सौ दो सौ, कम से कम पचास या पचास सौ, है ना, या दो सौ, कम से कम इतनी मीनिंग याद हो जाए पहले, ठीक है। अब पचास सौ दो सौ इतनी मीनिंग याद हो जाए, फिर उसके बाद आप लोग grammar में जाएंगे तो grammar के रूल्स सीखेंगे। हमारे चैनल में आपको grammar वाली वीडियो भी मिलती है और क्रम से बिल्कुल Zero से स्टार्ट करके हम लोग, ए, मतलब Zero से स्टार्ट करके मैंने सभी वीडियो का, सभी टॉपिक पर वीडियो बनाई हुई है, तो आप लोग एकदम Zero से स्टार्ट कर सकते हैं अपना लर्निंग को, अपनी पढ़ाई को, और Zero से लेकर के एंड तक, मतलब पूरा एक्सपर्ट बनने तक आप लोग इंग्लिश सीख सकते हैं। हर प्रकार की वीडियोज, हर प्रकार की रूल्स हमने कवर किए हुए हैं English grammar के, ठीक है। और एक जाते जाते वीडियो में एक और आपको सजेस्ट कर दूं कि पहले आप लोग अपने घर के आसपास की वस्तुओं के मीनिंग याद कर लीजिए, तो आपके लिए जो मीनिंग याद करने का जो क्रम है और आसान हो जाएगा, मतलब कि जो यात्रा है आपकी और आसान हो जाएगी। पहले आप लोग पार्ट्स ऑफ बॉडी याद कर सकते हैं, जैसे कि अपने शरीर के अंगों के नाम, अपने शरीर के अंगों के नाम, ठीक है। फिर घर में रखी हुई वस्तुओं के नाम याद कर सकते हैं, जैसे किताब हो गया, घर में दीवार हो गई, छत हो गई, पंखा हो गया, इन सब की मीनिंग निकालिए। और यदि आप लोगों को नहीं निकालना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको सभी की मीनिंग मिल जाएंगी, लगभग पार्ट्स ऑफ बॉडी मिल जाएंगी और घर की जो ज़रूरत वाले सामान होते हैं मुख्य मुख्य उनकी मीनिंग मिल जाएंगी। तो कम से कम पचास मीनिंग हम लिख देंगे, तो आप उनको पाँच पाँच करके डेली याद करिए। अपने रफ में नोट बना सकते हैं, सभी मीनिंग को एक साथ लिख लीजिए, ठीक है। और नोट बना करके पाँच पाँच मीनिंग आपको डेली याद करना है बस। तो देखिए आज की वीडियो में यही था कि आप इंग्लिश कैसे सीख सकते हैं। बाकी दूसरा वीडियो आएगा, उस पर भी कुछ और टिप्स मिलेंगे आपको, ताकि आप और आसान तरीके से कैसे इंग्लिश सीख सकते हैं। तो इस चैनल में आपको इसी तरह की वीडियो मिलती रहती हैं, तो चैनल को, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके घंटा बटन को दबा लेना, ताकि नई वीडियो की अपडेट और सूचना आपको टाइम पर मिल जाएगी। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।